अवैध खनन की खबर चलने के बाद उप जिलाधिकारी सरीला ने की बड़ी कार्रवाई। NEWS 9 टाइम्स उत्तर प्रदेश हमीरपुर से जिला विशेष संवाददाता रमेश कुमार की रिपोर्ट। जनपद में बड़े पैमाने में बालू का अवैध खनन हो रहा है, जिसको रोकने के लिए जिलाधिकारी ने सख्त आदेश दिए हैं कि हो रहे अवैध खनन पूर्णतः बंद होने चाहिए। पिछले दिनों टीवी चैनल और अन्य सोशल मीडिया के माध्यम से सरीला तहसील के ग्राम चन्दवारी घुरौली में खंड संख्या 26/5 और 26/6 जो जनपद के पार जालौन की तरफ से अवैध बालू खनन की खबर प्रकाशित की गई थी, जिस पर जिलाधिकारी के आदेश पर दिन सोमवार को उप जिलाधिकारी व खनिज अधिकारी और पुलिस विभाग की संयुक्त टीम ने औचक निरीक्षण किया, जिसमें पाया गया कि बालू माफिया अधिक पानी भरे गहरे गड्ढे खोदकर प्रतिबंधित पोकलैंड मशीनों से बालू निकाल रहे हैं, जिन्हें टीम ने दोनों पोकलैंड मशीनों को कब्जे में लेकर सीज कर दी है। वहीं रास्ते में 14 ओवरलोडेड ट्रकों पर भी कार्रवाई की गई। वहीं सरीला उप जिलाधिकारी खालिद अंजुम ने बताया कि सोशल मीडिया में जलधारा को रोकने का वीडियो सही नहीं है, वह वीडियो गड्ढे में भरे पानी की है। साथ ही कहा कि बालू माफियाओं के द्वारा हो रहे अवैध खनन पर प्रशासन की कार्रवाई जारी रहेगी। NEWS 9 TIMES.